हाँ जी भाई लोग मैं होप करता हूँ आप बहुत जादा अच्छे होंगे और व्लाग विजाट की नियोव वीडियो में आपका स्वागत है Suzuki की Vitara Brezza आज इन दोनों गार्डियों के डिफ्रेंस के बारे हम बात करेंगे बात करेंगे इनकी प्रैजिन के बारे में और हम आज बात करेंगे इन दौनों में से कौन सी better होगी आपके लिए तो इस वीडियो को लास तक देखना काफी मज़दारे वीडियो होने वाली है करते हैं इस वीडियो को start Let's go तो भाई आज हम बात करने वाले हैं इन दौनों गाडियों के base variant के बारे में माने के XUV300 1.2 W4 versus Vitara Breza LXI इन दौनों के base variant की सबसे पहले pricing की बात कर लूँ तो भाई XUV हमें पढ़ जाती है 9,8,000 on road in Agra और Vitara Breza की pricing की बात कर लूँ तो 8,58,000 on road in Agra इन दौनों गाडियों की detailed वीडियो मेंने बनागे रखियो यह ownership review के साथ तो link description में है अगर उन वीडियो को भी detail में देख सकते हो बट आज हम बात करेंगे इन दौनों के difference के बारे में तो भाई सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इन दौनों गाडियों की ताकत के बारे में तो बात कर लेते हैं XUV के engine के बारे में पावर भी जादा है तो maximum power में तो भाई 109 BHP की power generate करता है 5000 RPM पे XUV का engine और भाई 103 BHP की power generate करता है 6000 RPM पे विटारा ब्रेजा का engine तो यहां कुछ ब्रेजा पीछे हो गई भाई 1500 CC के मामले में 103 BHP यह कुछ बात हजम नहीं हुई बट अगर torque की बात करें भाई 4400 RPM पे अगर बात कर लेते हैं maximum power और torque के बारे में तो भाई यहां ब्रेजा का engine काफी नीचे जा चुका है क्योंगे 1500 CC की बाद इंसान expect करता है थोड़ी सी power और torque ज्यादा generate करें बढ़ हाला कि ऐसा नहीं है और engine type के बात कर लेते हैं तो XUV में हमें मिल जाता है 1.2 turbo engine और वहीं हमें विटारा ब्रेजा मिलता है K15B का engine तो भाई यह हो गई इसके engine की बात चलते हैं सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके front look की looks में सबसे पहले जो नजर जाती हो जाती है head lights पर front looks में बात कर लेते हैं सबसे पहले head light की तो भाई XUV 3W में मिलती है हमें halogen headlights जो की मुझे खासा पसंद नहीं है बट यहीं अगर हम बात कर लेते हैं विटारा ब्रेजा की तो उसमें मिल जाते हैं halogen projectors तो भाई front look में अगर दोनों गाड़ियों की बात कर तो यहां मुझे काफ़ी better लगा है विटारा ब्रेजा का लोग as compared to XUV 3W चलते हैं side में बात कर लेते हैं इसके बाद इन दोनों के tires की तो भाई दोनों गाड़ियों में tire तो हमें 16 inches के मिलते हैं बट जो tire की profile है वो XUV 3W में मिलती है 205-65R16 और हमें विटारा ब्रेजा में मिलती है 205-60R16 तो भाई 5 की हमें मिलती है कम अब बात कर लेते हमें गाड़ी की dimensions के बारे में basically देखा जाए इन दोनों गाड़ियों में length, breadth, height में जादा फरक नहीं है बट फिर भी थोड़ा बहुत फरक है वह मैं आपको बता देता हूँ सबसे पहले बात कर लेते हैं XUV3W की height की तो वह हमें मिल जाती है 1627 mm की यही हमें विटारा ब्रेजा में मिलती है 1640 mm की जो की 13 mm कम है XUV3W से अब बात कर लेते हैं विर्थ की तो उसमें हमें मिल जाती है XUV3W में 1821 mm की 1821 mm की जो की 31 mm जादा है विटारा ब्रेजा से यही हम बात कर लेते हैं विल बेस की तो हमें 2600 mm का विल बेस मिल जाता है XUV3W में जो की 100 mm जादा है विटारा ब्रेजा से अगर हम बात कर लें ग्राउंड क्लिरेंस की तो भाई 180 mm का ground clearance मिलता है हमें XUV3W में जो की 18 mm कम है हमारा Vitara Breza से Vitara Breza में 198 mm का ground clearance मिलता है ये तो बात होगी भाई इसके dimensions की अब चलते हैं इसकी boot space पे तो भाई हमें XUV3W में 257 liter की boot space मिल जाती है और यहीं हमें Vitara Breza में 328 liter की boot space मिल जाती है जो की 78 liter जाता है XUV3W से अब बात कर लेते हैं fuel tank की तो भाई 42 liter का fuel tank मिलता है हमें XUV3W में और यह 48 liter का fuel tank मिल जाता हमें Vitara Breza में तो भाई यह सारे होगी इसके exterior features के बारे में अब चलते हैं गाड़ी के अंदर और करते हैं कुछ छोटी मोटी बात हैं तो सबसे पहले अगर हम बात करो नो भाई तो वो है इसका stereo XUV3W में हमें stereo मिलता नहीं है तो भाई यह थोड़ा base model में stereo हर कोई जाता है stereo तो कम से कम होना चाहिए बट यहीं अगर बात कर लेते हैं Vitara Breza की तो भाई इसके अंदर हमें stereo दे दिया बट हमें Vitara Breza में 60-40 का spirit नहीं दिया गया पर मुझे नहीं मालूँ मैं ऐसा क्यों नहीं किया गया है क्योंकि ये वाला जो feature है यह होना चाहिए क्योंकि मेरी बलेनों में ये वाला feature आता है बट शायद base variant के विए ऐसे ना आता हो और ये Vitara Breza की बात करने तो 17.03 है तो average में बिलकुल भी फरक नहीं है बट एक जो main फरक जो मुझे लगा है वो ये है XUV3W में 6 manual gears आते हैं sports mode के साथ और इसके अंदर हमें turbo charge भी मिल जाता है बट विटारा Breza में 5 manual gears आते हैं और इसमें turbo charge भी हमें नहीं दिया गया ये दोनों ही base variant है अगर आप इन दोनों base variant में से कोई भी सोच रहे हो तो मेरे हिसाब से आप जाओ XUV3W की साथ क्योंकि भाई गाली की build quality काफी जादा अच्छी है वैसे अगर देखा जाए तो global in cap के हिसाब से विटारा ब्रेजा को 4 star rating जरूर मिली है बट फिर भी XUV3W much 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 better है विटारा ब्रेजा से बागी सारी चीजों के बारे में भी देखा जाए तो difference कुछ खासा इतना फरक नहीं है बारा साइध 11,000 का फरक है बस इन दोनों गाडियों में और अगर आप थोड़ा बहुत bargain बगएर करोगे तो शायद ये फरक और भी कम हो सकता है तो मेरा point of view ही है कि आप XUV3W की side जाए बागी सब आपके उपर depend करता है आपको कौन सी गाड़ी लेनी है अगर आप मारूती सुजुकी के fan है आफ्टर सेल सर्विस से आप बहुत ज़्यादा खुश है तो आप विटारा ब्रेजा भी ले सकते है तो बाई इस वीडियो को आज हम यहीं पर end करते हैं मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में अगली वीडियो होने वाली है बहुत ज़्यादा इंट्रस्टिंग और हम गाडियां लेकर आएंगे आपके सामने तब तक के लिए खयाल रखिए थेंक यू सो मच